सो हाई गाइस आज हम बात करेंगे मर्सल ब्लेज वे गोल्ड आइसोलेट की यह इसको अपन चार बेसेस पर रिव्यू करेंगे पहला रहेगा मिक्सिबिलिटी और दूसरा रहेगा अपना प्राइस तीसरा रहेगा अमाइनो एसेट प्रोफाइल और चौथा रहेगा यह तो फारा देन से यूज़ कर रहा हूं और इसकी मिक्सिबिलिटी इत्ती हच्छी नहीं है लेकिन आपको इसको अच्छे से शेक करना पड़ेगा ताक कि अच्छे से मिक्स होसके है ऐसे नॉर्मली जैसे नॉरमल प्रोफाइल में देखा जाए तो इसके अंदर आपको मिल जाएगा 25 ग्राम प्रोटीन एक 33 ग्राम की सर्विंग में तो इसके हिसाब से इसके अंदर 4 ग्राम ग्लुटामाइन है और 5 ग्राम बीसी डबले और थोड़ा बहुत यह तो यह थी इसकी अमीन असेट प्रोफाइल और इन सबसे लोगे तो यह आपको महांगा पड़ेगा और डुपली के सी के भी चांसे हैं तो मेरी माने तो इसको आप अपनी मसल ब्लेज की ओरिजिनल साइट है उस पर से जाकर आप इसको बाय करें तो यह जादा अच्छा रहेगा और मतलब डुपली के सी के बहुत कम आप जाए हैं और अगर वैसी बेजान रहता है तो इसके अंदर करना सकते तो के इसको डी हए और इसके रिजर्स के बारे मैं बातकर थ्करता है तो इसले 15 जुनों से मी लिए रहा हूं और मनेर को क्या फील होता है कि इसकी mixability गम है प्रोटीन अच्छा है इसका हाई क्वालिटी प्रोटीन है इंडियन ब्रैंड है और इसको पीने के बाद न अपना पेट सा भर जाता है काफी मतलब काफी हद तक जैसे और काप लेंगे प्रोटीन तो आपका पेट इतना भरेगा बहुत स्मूथ प्रोटीन होता है यह उत्ता स्मूथ प्रोटीन नहीं है इसके अंदर आपको मतलब डगा रहेंगी और थोड़ी सी ब्रोटिंग हो सकती है बाकी ऐसा कुछ नहीं है बाकी अच्छा प्रोटीन है BCAA यह पढ़िया प्रोटीन है आप इसको ले सकता है और यह था मतलब क्विक बाकी अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगाओ तो इसको सब्सक्राइब करें और लाइक करें थैंक्यू